नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं Savikar Bhardwaj. आज की वीडियो है apple cider vinegar को लेकर। apple cider vinegar जिसको शॉर्ट में ACV कहा जाता है, हिंदी में अगर इसको कहेंगे तो शायद सेब का सिरका कहेंगे। तो apple cider vinegar को लेकर आप लोगों के बहुत सारे प्रश्न हैं। क्या इससे सच में वज़न कम होता है? इसके क्या हेल्थ बेनिफिट्स हैं, क्या इसके नुकसान हैं? आपने इंटरनेट पे अभी तक बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी, बहुत सारी हज़ारों वीडियो हैं इंटरनेट पर, बहुत सारे आर्टिकल हैं जहां पर लोगों ने दावा किया कि मैंने एक महीने तक apple cider vinegar का सेवन किया और मेरा 10 किलो वज़न कम हो गया, किसी ने कहा मेरा 5 किलो कम हो गया, किसी का कुछ हो गया। तो क्या ये बातें सच हैं या नहीं हैं? कहीं इससे हमारी सेहत को कोई और नुकसान तो नहीं हो जाएगा? शरीर में किसी ज़रूरी चीज़ की कमी तो नहीं हो जाएगी? क्या सच में वज़न कम होता है और होता है तो कैसे होता है? क्या है इसके पीछे की साइंस, वो आपको बताता हूं। apple cider vinegar यानी कि सेब का सिरका पुराने ज़माने से ही बहुत ज़्यादा लाभकारी बताया गया है इंसानों के लिए। इसको पुराने ज़माने में बनने में करीब एक महीने का समय लगता था, लेकिन आज साइंस ने इतनी ज़्यादा तरक्की कर ली तो फैक्ट्रीज़ के अंदर मैन्युफैक्चरर्स जो हैं वो इसको करीब एक या दो दिन के अंदर तैयार कर देते हैं। apple cider vinegar को लेकर एक साइंटिफिक रिसर्च हुई है, उस रिसर्च के अंदर ये बात सिद्ध हो गई कि सच में apple cider vinegar लेने से ब्लड शुगर लेवल डाउन आते हैं। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। जिन लोगों को डायबिटीज़ है उनको इससे अच्छा क्या मिलेगा? तो डायबिटीज़ के पेशेंट के लिए तो अपने आप में एक रामबाण है apple cider vinegar. लेकिन पहले आप लोगों को वजन घटाने के लिए जान ले, क्या अगर इसको आप अपनी diet में ऐड कर लो तो क्या इससे वजन घटेगा? अगर आप इसको बहुत लंबे समय तक लेते हो क्या ये सेफ है? इसके लिए पहले जान लेते हैं apple cider vinegar होता क्या है। apple cider vinegar सेब का सिरका, ये बनाने के लिए क्या करना होता है, ये दो तरीके के फर्मेंटेशन प्रोसेस से गुजरता है। सबसे पहले तो सेब के छोटे-छोटे टुकड़े किए जाते हैं, उसको क्रश कर देते हैं अच्छे से और उसके अंदर यीस्ट को मिलाया जाता है। यीस्ट को मिलाने के बाद उसमें जब फर्मेंटेशन होती है तो एक शराब तैयार होती है, अल्कोहल तैयार होता है। ये तो है पहला प्रोसेस। उसके बाद उसको दोबारा से फर्मेंट किया जाता है। जो दूसरा प्रोसेस है, उस शराब के अंदर एक बैक्टीरिया को मिलाया जाता है और उसको काफ़ी लंबे समय तक रखा जाता है, फिर दोबारा से फर्मेंटेड होकर वो एसिटिक एसिड बन जाता है। ये सबसे बड़ा मेन इंग्रेडिएंट है, एसिटिक एसिड जो है वो इसका मेन इंग्रेडिएंट है। इसका स्वाद कैसा होता है? apple cider vinegar का स्वाद खट्टा खट्टा होता है। आपके दांत भी बिल्कुल खट्टे खट्टे हो जाते हैं जब इसका सेवन करते हैं। और इसका जो स्मेल है वो थोड़ी तीखी सी स्मेल होती है, जैसे नींबू की या खट्टी चीज़ों की स्मेल होती है, उस तरीके की इसकी स्मेल होती है। क्या इसके अंदर कैलोरीज होती है? एक टेबल स्पून अगर लेते हो करीब 15 एम एल के करीब, तो उसके अंदर केवल 3 कैलोरीज होती हैं, कार्बोहाइड्रेट्स नहीं होती, फैट्स नहीं होते, प्रोटीन होते हैं उसके अंदर।
तो अब ये क्या weight loss के लिए कैसे काम करता है, इसको समझते हैं। एसिटिक एसिड मैंने बताया, इसका मेन कंपोनेंट होता है, इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है एसिटिक एसिड। उसके अंदर एक फैटी एसिड की चेन होती है जो आपके शरीर के अंदर हाइड्रोजन के साथ तादात्म्य पैदा करती है। हाइड्रोजन के साथ मिलने के बाद आपके शरीर के अंदर कुछ एक ऐसी रिएक्शन होती है जिससे क्या फायदे होते हैं। सबसे पहला तो ब्लड शुगर लेवल डाउन हो जाते हैं। कोई भी साइंटिफिक रिसर्च होती है तो सबसे पहले उसकी शुरुआत होती है चूहों के ऊपर। चूहों के ऊपर एक साइंटिफिक रिसर्च हुई जिसमें यह मालूम चला कुछ चूहों को लगातार कुछ दिन तक एसिटिक एसिड दिया गया, यानी कि apple cider vinegar दिया गया, और थोड़े दिन बाद क्या देखा कि उनको जब हाई कार्बोहाइड्रेट्स वाले फूड भी दिए गए खाने के बाद, उसके बाद उनका ब्लड शुगर लेवल जो था वो 55% तक नीचे आ गया। ये अपने आप में एक चमत्कार है। जब आपका ब्लड शुगर लेवल डाउन होगा तो वजन घटाने में अपने आप सहायता मिलेगी। तो सबसे पहला फायदा ये है। दूसरा क्या है कि इंसुलिन का लेवल डाउन हो जाता है। ये इंसुलिन से ग्लाइकोजन जो बनता है उसके लेवल को बहुत बड़ी मात्रा के अंदर कम करता है। तो जिन लोगों को डायबिटीज है उनको तो फायदा है ही है, उसके अलावा आपकी बॉडी के अंदर फैट को डिपॉजिट नहीं होता, इंसुलिन के लेवल को कम करता है। अगला फायदा क्या है, it improves your metabolism, आपके metabolism को इंप्रूव करता है। इसके अंदर एक एंजाइम होता है जिसको बोलते हैं AMPK। AMPK enzyme क्या करेगा, आपके लिवर के अंदर शुगर और फैट की प्रोडक्शन को बहुत कम करता है, जिससे आपका metabolism तो अच्छा होगा ही होगा, साथ में आपका वजन भी कम होगा। अगला क्या है, ये आपकी बॉडी के अंदर फैट की स्टोरेज को कम करता है। फैट की स्टोरेज को कैसे कम करता है, वही साइंटिफिक रिसर्च जो चूहों के ऊपर हुई थी उसमें देखा गया जो मोटे-मोटे चूहे थे जिनको काफी लंबे समय तक एसिटिक एसिड दिया गया, उनके पेट की चर्बी बेली फैट कम होने लगा। अगला काम क्या करता है, ये बॉडी फैट को बर्न करता है तेजी से, बॉडी फैट तेजी से बर्न करने का काम करता है। चूहों के ऊपर हुई उसी रिसर्च में यह मालूम चला कि इसने एसिटिक एसिड को लेने से इसने शरीर में एक ऐसे जीन्स को पैदा कर दिया जिससे fat burning प्रोसेस फास्ट हो जाता है। अगला काम क्या करता है, सप्रेस करता है आपकी एपेटाइट को। एपेटाइट यानी कि भूख को। जो लोग ऐसा बोलते हैं कि मुझे तो बार-बार भूख लगती है जी, इतनी भूख लगती है कि बार-बार खाना खाता हूं, उन लोगों के लिए apple cider vinegar बहुत ही अच्छी चीज़ है, क्योंकि ये आपको काफ़ी देर तक भरा भरा महसूस कराता है। जिन लोगों ने apple cider vinegar लिया, 11 लोगों के ऊपर एक रिसर्च हुई और उसमें ऐसा पता चला कि 11 लोगों ने जब apple cider vinegar लिया काफ़ी दिनों तक, तो उनके ब्लड शुगर लेवल जो थे वो 55% तक कम आ गए। उसके अलावा उन लोगों ने जो खाना खाया, जितना वो रेगुलर खाते थे, 250 से 300 कैलोरीज कम खानी शुरू कर दी अपने खाने में। तो ये भी अपने आप में एक चमत्कार है। जब 250-300 कैलोरीज हर रोज कम हो जाएंगी तो आपका वजन कम होगा ही होगा। इसके अलावा apple cider vinegar के बहुत सारे फायदे हैं। pcod और pcos के अंदर जो महिलाओं को ये बहुत बड़ी समस्या है, बहुत सारे कमेंट आते हैं, हार्मोनल इंबैलेंस हो जाता है जिसकी वजह से उनका ओव्यूलेशन नहीं हो पाता। लेकिन एक रिसर्च हुई है जिसमें मालूम चला कि कुछ महिलाओं ने apple cider vinegar को करीब 90 दिन तक लगातार लिया, 90 से 95 दिन लगातार उन्होंने लिया और उसके बाद उनकी pcod और pcos की समस्या 55% तक ठीक हो गई। तो apple cider vinegar जो है वो आपके हार्मोनल इम्बैलेंस को भी ठीक करता है। इसके अलावा इसका फायदा जो है ये आपके कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल करता है, जो कोलेस्ट्रॉल लेवल हाई हो जाता है उसको कंट्रोल करता है और आपके हार्ट को फायदा पहुंचाता है, आपकी स्किन को इतना सुंदर करता है। जो लोग apple cider vinegar लेते हैं उनकी स्किन बहुत अच्छी हो जाती है। जिन लोगों को डेंड्रफ की प्रॉब्लम है वो apple cider vinegar के अंदर थोड़ा सा पानी मिला के और अपने सिर की जड़ों के ऊपर इसको स्प्रे करते हैं तो बहुत अच्छा काम करता है। ये कंडीशनर का भी काम करता है, ये आपके इंसुलिन लेवल को भी कंट्रोल में रखता है, आपकी बॉडी के अंदर ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल रखता है, आपकी भूख भी कम लगती है। वजन घटाने के अंदर इसके बहुत सारे फायदे बताए गए हैं। लेकिन apple cider vinegar लेना किसको चाहिए? क्या प्रेग्नेंट महिलाएं apple cider vinegar ले सकती हैं? नहीं, उनको भी नहीं लेना चाहिए। और नर्सिंग मदर जो है उनको भी apple cider vinegar नहीं लेना चाहिए। बच्चे 16 साल से कम उम्र के बच्चे जो हैं उनको भी apple cider vinegar नहीं लेना चाहिए। इसको लेना कैसे चाहिए आप लोगों को बता दूं, apple cider vinegar जो है ना ये एक तरीके का तेजाब होता है, एसिड है, इसका नाम ही एसिटिक एसिड है। तो अगर इसको आप डायरेक्ट ले लोगे हो सकता है आपकी जीभ जल जाए, मुंह में छाले पड़ जाएं, या हो सकता है अंदर से आपका थ्रोट भी जल जाए। तो इसको डायरेक्ट कभी भी नहीं लेना होता, इसको ऑलवेज पानी में डाइल्यूट करके लेना होता है। कितनी क्वांटिटी लेनी चाहिए, कब लेनी चाहिए, बहुत बार ऐसा कहा जाता है, बहुत सारी वीडियो में आपने देखा होगा कि weight loss के लिए बोलते हैं कि सुबह सुबह खाली आप एक, एक ग्लास पानी के अंदर या 100 एम एल या 150 एम एल पानी के अंदर आप 1.5 चम्मच इसका apple cider vinegar का ले लो और ये आपको बड़ा बेनिफिट देगा। लेकिन कुछ लोगों को सुबह सुबह ये सूट नहीं करता। जिन लोगों को ये खाली पेट सुबह सूट नहीं करता, ये लेने के बाद ही पता चलता है, आप लोगों को पता चल जाएगा कि इसके ये मुझे सूट नहीं कर रहा, क्योंकि उनकी बॉडी में और ज़्यादा एसिड बनने शुरू हो जाते हैं। लेकिन weight loss के लिए लेने का एक तो ये सुबह खाली पेट लिया जा सकता है, अगर आपको सूट ना करे तो दूसरा तरीका क्या है, खाना खाने से 15 से 20 मिनट पहले आप लोगों ने करना क्या है, खाना खाने से 15 से 20 मिनट पहले थोड़ा सा पानी ले लीजिए। जैसे ये मैं पानी ले रहा हूं आपके सामने, करीब 100 एम एल या 150 एम एल के करीब आप पानी ले लीजिए। आपने ये पानी ले लिया, उसके बाद इसके अंदर एक टेबल स्पून, ये टेबल स्पून है, बड़ा चम्मच जो होता है ना टेबल स्पून, ये एक टेबल स्पून आपने apple cider vinegar. अब apple cider vinegar क्या है, कौन सा लेना चाहिए, किस तरीके का है, मैं कौन सा ले रहा हूं आजकल, मैं आप लोगों को वो बता देता हूं। ये ऑर्गेनिक apple cider vinegar है। ऑर्गेनिक का मतलब क्या होता है जी, ये सर्टिफाइड है ऑर्गेनिक, इसके ऊपर सर्टिफिकेशन मिली हुई है इसको बाकायदा। ऑर्गेनिक का मतलब होता है कि जब इनको ग्रो करते हैं तो इसके ऊपर पेस्टिसाइड्स का छिड़काव नहीं होता। अगर पेस्टिसाइड्स का छिड़काव होगा तो पहले ही हम अच्छी हेल्थ के लिए ले रहे हैं और ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो ये ऑर्गेनिक है और ये हिमालयन एप्पल से बना हुआ है, यही इंडिया का है, ये मेड इन इंडिया है, बाहर का नहीं है। और इसकी खास बात क्या है, आपको ये apple cider vinegar लेने का, ये विद मदर है। विद मदर का मतलब क्या होता है, विद मदर का weight loss के अंदर, इसके अंदर छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं, जो आप लोगों को ना इसका कलर जो दिखाई दे रहा है, ये कलर इस तरीके का बन गया उन छोटे छोटे पार्टिकल्स की वजह से। विद मदर का weight loss के लिए सबसे ज्यादा बेनिफिट होता है। तो ये जो मैं ले रहा हूं ये अदीरा ब्रांड का है, और ये अदीरा ब्रांड का मतलब मैंने पर्सनली, क्योंकि मुझसे बहुत सारे लोग ये सवाल पूछते हैं कि सर कौन सा लें, तो ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि मैं लोगों को ऐसा बताऊं, क्योंकि मार्केट में ना पैसे कमाने के लिए बहुत सारे ऐसे ब्रांड आ गए कि जो मर्जी बिकवा लो उनसे, बस उनको पैसे चाहिए, लोगों की हेल्थ से कोई लेना देना नहीं है। तो मैं हर रोज़ इसको, आप ये देखोगे ना, ये पूरी बॉटल थी, मैं इसको पिछले काफ़ी दिन से ले रहा हूँ। तो मैंने लिया ना, मुझे ये चीज़ पता चला, एक तो इसका कॉन्स्टिपेशन के अंदर बड़ा फ़ायदा होगा, आपका खाना बहुत जल्दी आपको डाइजेस्ट होगा, आपके ब्लड शुगर ठीक होगा, इंसुलिन लेवल ठीक होगा, weight loss होगा, बड़े सारे इसके गुणकारी फ़ायदे हैं। इसके नुकसान भी हैं, जब इसको ज़्यादा ले लोगे तो नुकसान है। एक दिन में ना ये दो बड़े चम्मच मैक्सिमम आपको इतना लेना है। अगर इसको धीरे धीरे करो, इसको लेने के कई तरीके हैं। एक तो आप इसको अपने सैलेड के ऊपर भी जैसे ड्रेसिंग करते हैं ना, सैलेड के ऊपर भी ड्रेसिंग करके ले सकते हो। और या दूसरा तरीका क्या है, आप इसको ये पानी जो मैंने आपको बताया, पानी के अंदर आप इसका एक टेबल स्पून आप इसका डाल लीजिए, और मैं आपको डाल के दिखा देता हूँ। ये एक टेबल स्पून मैंने पानी के अंदर इसका डाला और इसको अच्छे से मिलाएंगे। इसके बाद ना कोशिश ये करनी चाहिए, अगर आपके पास स्ट्रॉ है तो स्ट्रॉ से इसको पीने की कोशिश कीजिए। अगर आपके क्यों स्ट्रॉ से क्यों पीना है, क्योंकि इससे दांत खट्टे हो जाते हैं, अगर बिना स्ट्रॉ के पियोगे खट्टा तो आपको ये वैसे भी लगेगा, लेकिन कोशिश करनी है आपने इसको स्ट्रॉ के साथ पीना है। और खाना खाने से 15-20 मिनट पहले अगर आपने ले लिया तो इसके बहुत अच्छे बेनिफिट हैं, खाना बहुत अच्छे से हजम होगा और आपका वज़न कम होने लगेगा। अगर आपको इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट दिखता है तो आपको तुरंत इसको रोक देना चाहिए, इसको नहीं लेना चाहिए। एक दिन में दो टेबल स्पून से ज़्यादा ना लें।
एक और तरीका मैंने आपको बताया था, पीछे मैंने एक वीडियो बताई थी कि जिन लोगों को नींद ठीक से नहीं आती वो एक green tea, कैमोमाइल वाली green tea, हमारी वेबसाइट है ना बत्तीस बार डॉट कॉम, या आप कहोगे कि ये मिलेगा कहाँ से जी, आपने बता तो दिया, ये है भी महंगा नहीं, ये 310 पता नहीं 320 रुपए का है हमारी वेबसाइट पे बत्तीस बार डॉट कॉम पे। बत्तीस बार डॉट कॉम की एक खास बात है कि वहाँ से जितनी भी शॉपिंग आप करोगे ना, उससे जितना भी मुनाफा होगा वो सारा का सारा एक हॉस्पिटल ऐसा बनाया जा रहा है जिसमें लोगों के इलाज का कोई खर्चा नहीं आएगा। पता नहीं कब बनेगा वो हॉस्पिटल, लेकिन वहां से ना जो भी प्रॉफिट है उसको सेव किया जा रहा है। जो पैसा होगा लोगों के इलाज के लिए एक हॉस्पिटल बनेगा जहां अमीर हो या गरीब हो किसी से इलाज का कोई पैसा नहीं लिया जाएगा। तो आप वहां से ले सकते हो, लोगों का भी फायदा होगा और आपका भी फायदा होगा। आपको प्योर क्वालिटी का बहुत अच्छा apple cider vinegar बत्तीस बार डॉट कॉम वेबसाइट है, वहां से ऑनलाइन ही मिलेगा, ऑफलाइन आपको नहीं मिल पाएगा। तो वहां से जाके आप ये apple cider vinegar ले सकते हो, कोरियर से आपके घर आ जाएगा। आजकल कोरियर थोड़े से लेट हो रहे हैं तो घबराइएगा मत, 3-4 दिन का समय लेके चलिएगा। और एक मैंने आपको बताया था आप green tea ले सकते हो कैमोमाइल वाली। कैमोमाइल वाली green tea के अंदर आपने एक टेबल स्पून इसका डाल लिया apple cider vinegar का, आपने एक टीस्पून आपने डालना है सिनेमन पाउडर का और आधा लेमन। ये सारी चीज़ों को डाल के मिला के रात को सोने से 30 मिनट पहले पी जाओ और उसके बाद देखो क्या नींद आती है आपको, और सोओगे भी अच्छा और आपका बेली फैट भी कम होगा। जिन महिलाओं को pcod की प्रॉब्लम है उनको भी ये कहूँगा सोने से पहले अगर आप 30 मिनट पहले आप ये लेके सोते हो तो आपके हार्मोनल इम्बैलेंस के अंदर आपको बहुत फ़ायदा होगा। बार बार कहूँगा कि जहां आपको दिक्कत लगे इसको हमेशा पानी में डाइल्यूट करके लेना, जहां दिक्कत लगे वहां पर रुक जाइएगा। apple cider vinegar एक्चुअल में ये एसिड है, कुछ लोगों को सूट नहीं करता, जिनको सूट कर जाता उनको मज़ा आता, उनकी स्किन भी सुंदर लगेगी, उनके बाल भी अच्छे हो जाएंगे, उनका पेट भी कम हो जाएगा, वज़न भी कम होगा। तो आप लोगों को अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो जन कल्याण में लोगों तक आगे फॉरवर्ड कर दो, नीचे कमेंट जरूर किया करो। भगवान आप सबका भला करे। God bless you, take care.